नमस्कार, लोकसभा चुनाव से जुड़ा capital TV का खास शो 24 का रण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ परवीन। इंडी गठबंधन ने Delhi के रामलीला मैदान में मोदी सरकार के खिलाफ महारैली की थी। रैली में विपक्ष ने केजरीवाल की गिरफ्तारी को राजनीति से प्रेरित बताया था। इस महारैली में ARVIND KEJRIWAL की पत्नी सुनीता Congress की वरिष्ठ नेता सोनिया गांधी के बगल की सीट पर बैठी नजर आई थी और सभी ने एक सुर में केजरीवाल की रिहाई की मांग की थी। आज इसी गठबंधन के घटक दल के नेता ने Congress को आड़े हाथों लेते हुए ये तक कह दिया कि Congress की वजह से ही केजरीवाल सलाखों के पीछे हैं। दरअसल ये नेता कोई और नहीं बल्कि केरल के मुख्यमंत्री Pinarayi VIJayan हैं। केरल के कोझिकोड में मुख्यमंत्री Pinarayi VIJayan ने RAHUL GANDHI और Congress की आलोचना की है। तो कैसे आपस में ही भिड़ रहे हैं ये नेता? क्या हाथी के दांत खाने के कुछ और और दिखाने के कुछ और हैं? इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar और एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव कुमार। आप दोनों का स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, रैली में एक साथ एक मंच पर नजर आते हैं Delhi में, लेकिन केरल में जाते ही सुर बदल जाते हैं।
देखिए, पब्लिक को इन लोगों ने बेवकूफ समझ लिया है। आप केरल में जाकर के कह रहे हो भाई Congress पार्टी ने केजरीवाल को अंदर डाल दिया, उसकी वजह से हुई, तो फिर वहां पे आप क्या करने गए थे जहां सोनिया गांधी, RAHUL GANDHI, प्रियंका वाड्रा, पूरा गांधी खानदान बैठा हुआ था, वहां येचुरी जी क्या कर रहे थे? येचुरी जी तो येचुरी जी, डी राजा भी आ गए। वो इस तरह से गर्मजोशी के साथ वो भाषण दे रहे तो ऐसा लगा कि कहीं हार्ट अटैक वगैरह ना आ जाए, गुस्से से लाल तम तम। तो ये तमाशा तो बंद करना चाहिए विपक्षियों को। Pinarayi VIJayan ने जो बयान दिया है, ये बयान दरअसल एक बेईमानी है। अगर हिम्मत होती तो उस रैली के पहले आपको ये बयान देना था, तब तो बात समझ में आती कि you are truthful in your whatever you are saying. अब दिक्कत क्या है कि Congress पार्टी ने केजरीवाल को जेल भी पहुंचा दिया और मरहम भी लगा रहे हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं, लेकिन पब्लिक में क्या मैसेज जा रहा है? पब्लिक में एक ही मैसेज गया है जो प्रधानमंत्री मोदी का मैसेज है। और मैं देख रहा था एक दो वीडियो उस तरह का आया था, वो बहुत सारे पत्रकार हैं, वो लेफ्ट लिबरल कबाल वाले, वो रैली में चले गए, पब्लिक से पूछ रहे हैं कि भाई साहब लोग तो कह रहे हैं कि सारे विपक्षियों को जो है चुनाव से पहले बंद कर दिया गया है, लेकिन मोदी जी कह रहे हैं कि सारे बेईमानों को जो है जेल के अंदर डालना ये मैं छोड़ूंगा नहीं, तो आपकी क्या राय है? तो रैली में वो व्यक्ति Congress का साफा लगाया हुआ था और वो कह रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी तो ठीक ही कह रहे हैं कि सब चोर इकट्ठा हो गए हैं। तो पब्लिक के पास क्या मैसेज जा रहा है? आप आपस में ही लड़ रहे हो, सीट शेयरिंग नहीं हो पा रहा है ठीक से, जो काम करना चाहिए वो काम कर नहीं रहे हो, और एक साथ एक स्टेज पे आते हो तो एक भ्रष्टाचारी को बचाने के लिए आते हो। तो ये रैली दरअसल, और ये विजयन साहब का जो बयान है वो दरअसल बीजेपी को हराने वाला नहीं, ये बीजेपी को जिताने वाली रैली थी। बीजेपी के को जिताने के लिए विजयन साहब इस तरह का बयान दे रहे हैं। इसके अलावा कुछ और कंक्लूजन ड्रॉ नहीं किया जा सकता है। केजरीवाल गया, अब कम से कम Congress पार्टी का दिमाग जो है खुल जाना चाहिए, अपनी पार्टी बचाओ, गठबंधन से हटो, नहीं तो पहले ही भ्रष्टाचारी होने का जो ठप्पा Congress के ऊपर लगा हुआ था, अब और ये ठप्पा जो है बुलंदी से लग जाएगा।
राजीव जी, यहाँ पर विपक्ष के सामने अपनी चुनौतियां ज्यादा हैं, मोदी के सामने चुनौती बनने के बजाय ये खुद एक दूसरे को चुनौती दे रहे हैं।
ये आपस में ही चुनौती एक दूसरे के लिए बने हुए हैं और आगे भी बने रहेंगे, क्योंकि इन लोगों का इंटेंशन जो है, स्वार्थ है, वो इनके ऊपर हावी है। किस तरीके से हम एक दूसरे के खिलाफ चुनाव लड़के हम जीत जाएं, ये मोदी को हराने की बात नहीं सोच रहे, अपने अपने अस्तित्व की सुरक्षा की बात सोच रहे हैं। जैसे केरल में Pinarayi VIJayan की ये मजबूरी है कि वो RAHUL GANDHI को गालियां दें, ARVIND KEJRIWAL के मसले पर भी Congress के खिलाफ बात करें, क्योंकि ARVIND KEJRIWAL का सवाल उठेगा तो आपको एक आधार चाहिए Congress के खिलाफ उसके उपयोग करने के लिए। केरल में भारतीय जनता पार्टी को टारगेट ये लोग नहीं कर रहे, बल्कि Congress को ही टारगेट करेगा वामपंथी पार्टी के नेता। लेकिन विजयन ने सिर्फ और सिर्फ केजरीवाल की बात नहीं की, नहीं केवल ये कहा कि केजरीवाल को जेल पहुंचाने के लिए Congress ने क्या-क्या प्रयास किए, बल्कि RAHUL GANDHI पर सीधे सवाल उठाया कि RAHUL GANDHI चाहते क्या हैं। ये Delhi में मंच से खड़े होकर तो पीएम मोदी के खिलाफ बात करेंगे और केरल में वायनाड सीट पर चुनाव किसके खिलाफ लड़ रहे हैं? एनी रजा के खिलाफ। जो डी रजा इनको सपोर्ट Delhi में कर रहे हैं, तो इनके पत्नी को सपोर्ट करना चाहिए RAHUL GANDHI को केरल में। मतलब केरल से RAHUL GANDHI बाहर चले जाएं ताकि वहां पर वामपंथी पार्टियों का गठबंधन जो है वो लोकसभा चुनाव में बेहतर परफॉर्मेंस कर सके। और ये मजबूरी विजयन की नहीं, बल्कि केरल में जाते ही डी राजा हो या सीताराम येचुरी हो, सारे नेताओं की मजबूरी यही बनेगी कि वो RAHUL GANDHI की आलोचना करेंगे, उनके खिलाफ बात करेंगे। इसलिए अभी तो ये शुरुआत है, अभी गठबंधन की चर्चा पूरी तरीके से नहीं हो पाई है। महाराष्ट्र में ये गठबंधन करने की कोशिश कर रहे हैं और प्रकाश अंबेडकर ने अपनी उम्मीदवारी घोषित कर दी कि ये India Alliance कुछ है ही नहीं, ये लोग कभी फाइनल कर ही नहीं सकता, तो हम क्यों बैठे रहें। हर, हर राज्यों में देखें तो इन लोगों की ऐसी ही मजबूरी है। और धीरे धीरे जैसे ही चुनाव प्रचार और तेज होगा, ये लोग आपस में ही गाली गलौज करेगा, एक दूसरे के खिलाफ बातें करेगा और फिर पीएम मोदी के लिए एक रास्ता निकाल देगा। यही आपस में लड़ भिड़ कर निपट जाने वाले हैं।
तो ना सिर्फ Congress में जिस तरह से इंडी गठबंधन में विपक्ष के जो नेता हैं वो बिहार तक में भी देखा जा रहा है। बिहार में भी Congress के अंदर काफी मतभेद हैं, इस सीटों को लेकर सीट शेयरिंग नहीं हो पा रही है। दूसरा, केजरीवाल को लेकर Congress के खुद के नेता नाराज हैं।
देखिए, Congress पार्टी जो है उनका नाम जो है बदल देना चाहिए। It's a confused party. Confusion का यह आलम है कि आपको ये समझ भी नहीं आ रहा है कि यहाँ सेकेंड फेज का नॉमिनेशन का जो है वो डेट आ गया और अभी तक भाई गठबंधन कहाँ है आपका? तमिलनाडु है, महाराष्ट्र है, बिहार है और उत्तर प्रदेश है, झारखंड है, यही कुछ राज्य हैं जहां पर आप गठबंधन में जा रहे हो। हर जगह अभी पप्पू यादव, आपने बिहार की चर्चा की, पप्पू यादव इंतजार कर रहे हैं, कह रहे हैं भाई आला कमान का के आदेश का हम इंतजार कर रहे हैं। वो इंतजार नहीं कर रहे हैं, वो धमकी दे रहे हैं कि तुम फैसला करो हमारे फेवर में कि हम यहाँ पे सिंबल दोगे हाथ छाप या नहीं, और नहीं देते हो तो फिर हम इंडिपेंडेंट लड़ेंगे। मतलब कल जुमा जुमा तीन दिन आए हुए नहीं, एक लीडर को जो आपकी पार्टी में शामिल होता है और वो तीसरे दिन ही धमकी देना शुरू कर देता है। भाई धमकी किसको दे रहा है? आला कमान कौन है? RAHUL GANDHI, प्रियंका वाड्रा और सोनिया गांधी, यही तो आला कमान है। कोई प्रेसिडेंट वहां चलता तो है नहीं कुछ। तो आप देखिए कि ये मसला बिहार ऐसे ही फंसा हुआ है। आप हर स्टेज पे एक दिन बीतता नहीं कि मालूम चलता है कि Congress पार्टी जो है हंसी के पात्र बनती चली जा रही है, लोग हंसी रहे हैं। वहां bjp वाले और जेडीयू वाले पप्पू यादव को लेकर के मजाक उड़ा रहे हैं। इधर राजीव ने बताया कि किस तरीके से वहां पे प्रकाश अंबेडकर जो है वो लिस्ट निकाल दिया, कभी जो है वो लिस्ट उद्धव ठाकरे निकाल देते हैं। सब लोग अपने काम में लगे हुए हैं और ये Congress पार्टी जो है वो अपने पैर के कुल्हाड़ी, पैर पर कुल्हाड़ी मारने में जो है वो आमदा है। तो मुझे लग रहा है कि Congress पार्टी एक जिसको कह सकते हैं कि इस गठबंधन का सबसे बड़ा जहाज है, जिसके ऊपर बाकी पार्टियों को खड़ा होना चाहिए था। अब दिक्कत क्या है कि वो जहाज ही वो डूब रहा है, तो बाकी लोग क्या करेंगे? बाकी लोग तो यही करेंगे कि नैया पार लगे तो उसके लिए एक ही काम करना पड़ेगा, उछल उछल के कूद कूद के भागो इस जहाज से जो ऑलरेडी डूब रहा है। और ये डूबने की जो सबसे बड़ी वजह है वो RAHUL GANDHI की जिद और RAHUL GANDHI का लड़कपन और RAHUL GANDHI की इमेच्योरिटी।
राजीव जी, CONGRESS डूबता हुआ जहाज और जिस तरह से RAHUL GANDHI के नेतृत्व को लेकर ही लोग सवाल खड़े कर रहे हैं, उनके इंडी गठबंधन के जितने भी घटक दल हैं वो लगातार उनकी आलोचना कर रहे हैं, तो कितना बड़ा खामियाजा आने वाले चुनावों में CONGRESS को भुगतना पड़ेगा?
CONGRESS को तो खामियाजा भुगतना पड़ेगा ही, अभी ही शुरुआत हो चुकी है उसकी। अगर CONGRESS के बड़े नेताओं को देखें, कोई भी ऐसा नेता नहीं है जो कि RAHUL GANDHI के रवैये से खुश नजर आए। केवल के सी वेणुगोपाल, मल्लिकार्जुन खड़गे ऐसे दो तीन नेता हैं जो RAHUL GANDHI के कृपा से कुछ पाप आए हैं, उन्हीं लोगों को उनके समर्थन में देखा जा रहा है। इसलिए CONGRESS के अंदर RAHUL GANDHI को लेकर सवाल उठ रहे हैं। CONGRESS के बाहर जैसे Mamata banerjee की बात देखिए, Mamata banerjee ने साफ तौर पर INDIA ALLIANCE से अपने आप को बाहर कर लिया, लेकिन फिर भी वो बार-बार क्या कहती हैं, I N D I A नाम जो दिया हुआ है मेरा दिया हुआ है, अब हम चुनाव के बाद इस पर चर्चा करेंगे कि हमें किसमें शामिल होना है। ये जो सारे चोरों के गैंग इकट्ठा हुआ Delhi में, Mamata banerjee Delhi नहीं आई, यहां तक कि एम के स्टालिन खुद भी Delhi नहीं आया, क्योंकि वहां पर CONGRESS को लेकर जो सवाल खड़े हुए हैं, एम के स्टालिन खुद परेशान है, CONGRESS के खिलाफ बातें कर रहा है कि कच्चा दीवू जो जिस पर चर्चा इतनी हो रही है, वहां पर उस द्वीप पर हमने विरोध किया था CONGRESS के उस फैसले का। अब एम के स्टालिन भी अपने आप को CONGRESS से अलग-थलग दिखा रहे हैं कि हम तुम्हारे पहले के कुकर्मों के लिए अब साथ देकर तमिलनाडु की सियासत भारतीय जनता पार्टी की तरफ नहीं मोड़ सकते। यानी कि RAHUL GANDHI का नेतृत्व, CONGRESS का कंफ्यूजन और हर स्टेट में CONGRESS के पार्टनर जिस तरीके से RAHUL GANDHI और CONGRESS पर सवाल उठा रहे हैं, लगता नहीं है कि चुनाव में इस बार CONGRESS खुद कुछ अच्छा प्रदर्शन कर सके और अपने पार्टनर के लिए कुछ विशेष कर सके। पूरी तरीके से CONGRESS और विपक्ष धाराशायी हो चुकी है और इस बार जैसे भारतीय जनता पार्टी की स्ट्रेटजी है उसमें तो 400 पार की पूरी संभावना दिख रही है।
चलिए, तो विपक्ष पूरी तरह से बेदम नजर आ रहा है और इस सटीक विश्लेषण के लिए आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद।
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 तो एक तरफ विपक्ष में आपसी खींचतान मची है, कोई तालमेल नहीं दिख रहा है, एक साथ एक मंच पर होते हुए भी अपनी डफली अपना राग अलाप रहे हैं, तो दूसरी तरफ पीएम मोदी इस बार 400 पार के अपने टारगेट को पूरा करते नजर आ रहे हैं, जिससे विपक्ष की बेचैनी बढ़ी हुई है और अब इंडी गठबंधन पूरी तरह से बेदम नजर आ रहा है। आप अपनी राय कमेंट करके लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।